Dosto Realme का latest smartphone Realme GT 7 Pro बहुत जल्द लॉन्च होने वाला है। ये smartphone इंडिया में लॉन्च होने वाला पहला ऐसा smartphone है जिसके अंदर snapdragon 8 Elite प्रोसेसर आपको मिलने वाला है, जो कि स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट वाला सबसे प्रोसेसर है। ये प्रोसेसर हाल ही में लॉन्च हुआ है, बाईस तेईस अक्टूबर में ही लॉन्च हुआ है, तो ये लेटेस्ट वाला प्रोसेसर आपको देखने के लिए मिलेगा। इस प्रोसेसर की काफ़ी सारी कमाल की बातें हैं भैया, इसके साथ में काफ़ी सारे फ़ोन आ रहे हैं। वन प्लस थर्टीन आ रहा है, आई क्यू थर्टीन आ रहा है और ये Realme भी आने वाला है। Realme तो खैर इंडिया का पहला फ़ोन होने वाला है। कंपनी ने अनाउंस कर दिया है कि नवंबर में इसको इंडिया में हम लॉन्च करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले चाइना में लॉन्च होगा। चार नवंबर को ये चाइना में होगा और उसके बाद फिर इसको इंडिया में लाया जाएगा नवंबर में ही। लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको लीक्स के बारे में बताने वाला हूँ, इस फोन के Price के बारे में और लीक्स के बारे में क्या क्या इसके अंदर होने वाला है। चाइना में लॉन्च हो जाएगा अब ये, और इसके बाद आपको एक वीडियो और मिलेगी चैनल पे जब ये इंडिया में लॉन्च होगा। उससे पहले हम उसमें बात करेंगे क्या क्या स्पेक्स होंगे इंडिया के हिसाब से और कितना Price इसका होगा इंडिया के हिसाब से। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और स्वागत है आप सभी का एक और लेटेस्ट टेक वीडियो में। आप में से काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे होंगे भाई ये तो चाइना के मॉडल के बारे में बताएगा, तो मैं आपको बता दूं कि चाइना से और इंडिया में जो फोन ये आएगा ना, तो मुझे नहीं लगता ज़्यादा कुछ चेंज होगा। प्रोसेसर भी सेम रहेगा, आई थिंक डिस्प्ले भी सेम रहेगी। अगर चेंज कुछ हुआ, अगर हुआ तो थोड़ा उन्नीस बीस होगा, ज़्यादा नहीं होगा। मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा यही चीज़ें इसमें आने वाली है इंडिया में। थोड़ा बहुत आईपी रेटिंग में फ़र्क कर देते हैं, ज़्यादा ज़्यादा कहीं पे आई पी सिक्सटी एट देते हैं, कहीं पे सिक्सटी सेवन, कहीं पे सिक्सटी नाइन, तो इतना चेंजेस हो सकता है हुआ तो ज़्यादा कोई मेजर चेंज आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो एक बार अगर आप स्पेक्स देख लेंगे लीक्स वाले तो आपको आइडिया लग जाएगा कि Realme GT 7 Pro के अंदर आपको क्या क्या मिलने वाला है। और लीक्स के अंदर सबसे पहले बात करेंगे इसकी डिस्प्ले के बारे में। इसमें आपको सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचेस की वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन वाली, अब किसी किसी लीक्स में टू के रेजोल्यूशन भी बताया जा रहा है, तो वन पॉइंट फाइव के से टू के रेजोल्यूशन के बीच में कोई भी हो सकता है। और इसके साथ में आपको इको टू, ये सैमसंग की डिस्प्ले दी जा रही है एक्चुअली, इसमें सैमसंग की इको टू ओएलईडी डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिलेगी। और इसी में आपको दो हज़ार नीट्स का एच बी एम देखने के लिए मिलेगा और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा और साथ में डोल्बी विजन का सपोर्ट मिल सकता है, H D R ten plus का सपोर्ट आपको मिलेगा डिस्प्ले में। तो डिस्प्ले काफ़ी बेटर मुझे लग रही है वैसे ये। और अगर बात करें प्रोसेसर की तो snapdragon 8 Elite आपको देखने के लिए मिलने वाला है। इसका जो एंटुतु स्कोर निकल के आया Realme GT 7 Pro के साथ में वो है तीस लाख पच्चीस हज़ार प्लस, काफ़ी अच्छा खासा एक स्कोर है। लेकिन अभी तक जितने फोन्स में आई क्यू, माफ़ कीजिएगा, snapdragon 8 Elite आया है, सबसे ज़्यादा जो स्नैपड्रैगन का एंटुतु स्कोर आया है ना निकल के, वो आया है आई क्यू थर्टीन का, इकतीस लाख प्लस है। उसके बाद में आया है वन प्लस थर्टीन का जो कि तीस लाख पचानवे हज़ार के समथिंग है। और थर्ड नंबर पे है Realme GT 7 Pro जिसका आया है तीस लाख पच्चीस हज़ार प्लस। तो ये भी एक अच्छा खासा स्कोर है वैसे तीस लाख, क्योंकि आईफोन सिक्सटीन प्रो मैक्स को भी बीट करता है ये स्कोर जो है, उसका काफ़ी कम आई थिंक सोलह सत्रह लाख के आसपास रह जाता है, लेकिन यहाँ पे तीस लाख मिलता है, तो परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर होगी इसकी।
साथ में वीसी कूलिंग चैम्बर इसमें आपको मिलेगा, अच्छा खासा बड़ा एरिया काफ़ी कवर करता है तो, तो आपका फ़ोन हीट वगैरह नहीं होगा, गेमिंग वगैरह करता है तो उसको काफ़ी ठंडा रखने वाला है ये। तो काफ़ी गजब गजब के फीचर दिए गए हैं इस Realme GT 7 Pro के अंदर। और अब बात करते हैं इसके कैमरा सेटअप के बारे में। तो रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का होगा जो मेन कैमरा होगा, और इसके अंदर आपको सोनी का I M X nine zero six sensor मिलेगा। सेकेंडरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस होगा, थ्री एक्स के ऑप्टिकल जूम के साथ में आता है। थर्ड कैमरा 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल होने वाला है। और अगर बात करें इसके फ्रंट कैमरा की तो वो आपको 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा। और अब बात करते हैं इसके पावर हाउस के बारे में। तो सच में कंपनी ने पावर हाउस दिया बैटरी की जगह, पैंसठ सौ एम एच की बड़ी बैटरी है। मतलब अब मैंने एक चीज़ देखी है, snapdragon 8 Elite के साथ में जितने ही फ़ोन आ रहे हैं ना, लगभग सब 6000 प्लस की बैटरी दे रहे हैं। अब यहाँ पे भी आपको कंपनी Realme भी पैंसठ सौ एम एच की बैटरी दे रही है, 120 वोट की फास्ट चार्जिंग। तो फास्ट चार्जिंग भी ज़्यादा है, ऐसी बात नहीं है कि बैटरी बड़ी है तो फास्ट चार्जिंग कम है, टाइम लगेगा, बल्कि फास्ट चार्जिंग भी कंपनी ने ज़्यादा दिया। तो गेमर्स के लिए ये भी काफ़ी अच्छी बात है। बात करें इसके एंड्रॉइड वर्जन्स की, Realme UI 6.0 based Android 15 का अपडेट आपको देखने के लिए इसके अंदर मिलेगा। और अब बात करते हैं इसके रैम एंड इंटरनल स्टोरेज के बारे में। तो बताया जा रहा तीन वेरिएंट्स में आपको मिल सकता है। एक्चुअली तीन टाइप की रैम होंगी, बारह जी बी, सोलह जी बी और चौबीस जी बी, जो कि L P D D R five X RAM होने वाली है। स्टोरेज में इसमें आपको दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह और वन टी बी का वेरिएंट देखने के लिए मिलेगा। ये U F S four point O के साथ में आने वाला है। और दो सौ बाईस पॉइंट एट ग्राम वेट इसके अंदर बताया जा रहा है लीक्स के अंदर। और अगर बात करें इसकी आईपी रेटिंग की तो आई पी सिक्सटी नाइन की रेटिंग बताई जा रही है, जो काफ़ी बेटर होती है भाई। और अगर आई पी सिक्सटी नाइन नहीं भी मिली, क्योंकि कहीं कहीं पे आई पी सिक्सटी एट भी मेंशन है लीक्स के अंदर, तो अगर I P sixty eight, I P sixty nine नहीं मिली तो आई पी सिक्सटी एट तो कंफर्म है, बट मुझे लगता है कंपनी आई पी सिक्सटी नाइन इसमें दे सकती है। और कंपनी इस फोन के अंदर एक और अलग और डिफरेंट चीज़ दे रही है, बिल्कुल यूनिक, स्काई कम्युनिकेशन सिस्टम 2.0। ये क्या काम करता है, ये आपके नेटवर्क की कनेक्टिविटी को बेटर करता है। आप कहीं गेमिंग वगैरह कर रहे हैं और वहाँ पे नेटवर्क काफ़ी कम आ रहे हैं तो उसको काफ़ी बेटर करता है, काफ़ी इंप्रूवमेंट करता है, काफ़ी परसेंट तक उसको हाई कर देता है, ताकि गेमिंग वगैरह में आपको कोई दिक्कत ना आए, डीले वगैरह ना आए खेलने के अंदर, है ना। तो ये सारे काम ये करता है और भी काफ़ी सारे फीचर्स के अंदर आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। बात करें Price की, तो मैं आपको जो Price बताऊंगा, एक्सपेक्टेड Price बताऊंगा, वो भी चाइना के हिसाब से सैंतालीस हज़ार हंड्रेड, मतलब सैंतालीस हज़ार सौ रुपये का ये आपको मिल सकता है देखने के लिए चाइना के अंदर। इंडिया के अंदर थोड़ा Price हाइक आपको डेफिनेटली देखने के लिए मिलेगा इससे। अभी ये सभी स्पेक्स मैंने आपको बताया, लगभग 99 से 100% तक यही कंफर्म है चाइना वाले वेरिएंट के अंदर, और इंडिया के अंदर भी ज़्यादा कुछ चेंज नहीं होगा, 19-20 का आपको डिफरेंस देखने के लिए मिल सकता है। बाकी इंडिया में जब इसकी launch date कंफर्म हो जाएगी उससे पहले हम एक वीडियो लेके आएंगे जहां बात करेंगे इंडिया के लीक्स के बारे में और साथ में इंडिया के एक्सपेक्टेड Price के बारे में। अगर आप लोग भी एक्साइटेड हैं इंडिया के पहले snapdragon 8 Elite फ़ोन के लिए, यानी कि Realme GT 7 Pro के लिए, तो कमेंट कर दीजिए कमेंट बॉक्स में। वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स्ट tech review में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।